नमस्कार दोस्तों, Springboard Academy की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। लास्ट क्लास में हमने डिस्कस किया था बायोडाइवर्सिटी की इम्पोर्टेंस क्या है, बायोडाइवर्सिटी हमें क्या-क्या सर्विस प्रोवाइड करवाती है, बायोडाइवर्सिटी लॉस के क्या-क्या कारण हैं, जिसमें हमने प्राकृतिक आवासों का नष्ट और विखंडित होना लिखा था, ओवर एक्सप्लोइटेशन अत्यधिक दोहन लिखा था, इन्वेजिव स्पीसीज या एलियन स्पीसीज जो है वो लिखा था, और को एक्सटिंक्शन सह विलुप्तता, ये चार प्रमुख कारण, और इसके अलावा क्लाइमेट चेंज है, पॉल्यूशन है, ये भी हमने डिस्कस किए थे। उसके बाद में दुनिया भर में इसको प्रोटेक्ट करने का, इसको कंजर्व करने के कौन-कौन से तरीके हैं, जिसमें इन सिटू कंजर्वेशन और एक्स सिटू कंजर्वेशन क्या होता है और उसके क्या एग्जाम्पल है, उनकी बात हमने लास्ट क्लास में कही थी। आज हम उससे आगे बात करेंगे, जिसमें बायोडाइवर्सिटी के प्रोटेक्ट करने के, कंजर्व करने के तरीके जो हैं, उसमें इन सिटू कंजर्वेशन के जो तरीके हैं उनको एक एक करके, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है, उनको हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं hotspot of biodiversity. Hotspot, तप्त स्थल, तो जैव विविधता के hotspot कहें या तप्त स्थल कहें। hotspot सब कई जगह काम में आता है वैसे तो, जहाँ वाईफाई होता है उसको भी hotspot बोलते हैं, वो ओपन भी हो सकता है, क्लोज भी हो सकता है। यहाँ पे वाईफाई वाला hotspot नहीं है, यहाँ पे जो hotspot है वो बायोडाइवर्सिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से, जैव विविधता की दृष्टि से। अब जैव विविधता के hotspot किसको कहेंगे? जैव विविधता के hotspot कहने के लिए सबसे पहली कंडीशन जो होती है वो होती है एंडेमिज्म। स्थानीय प्रजातियां वहां पे कितनी है, कोई भी एरिया है वहां पे एंडेमिक स्पीसीज जितनी ज़्यादा होगी, स्थानीय प्रजातियां जितनी ज़्यादा होगी, उस एरिया को hotspot के रूप में सिलेक्शन करने की संभावना उतनी ही ज़्यादा रहती है। तो कुल मिला के वो एरिया जहां बायोडाइवर्सिटी ज़्यादा होने के साथ साथ वहाँ पे स्थानीय प्रजातियां, रेयर दुर्लभ प्रजातियां या एंडेंजर्ड कहें, संकटग्रस्त कहें, थ्रेटन्ड कहें, ये स्पीसीज प्रजातियां ज़्यादा हो, उसको हम hotspot कहते हैं या hotspot के रूप में सेलेक्ट करते हैं। पहली बात। दूसरी बात, केवल ये होना ही नहीं, उसके साथ साथ में मानव जनित कारणों से कितना थ्रेटन है, कितनी प्रजातियां जो है वो विलुप्त हो रही है या होने के कगार पर है, इसको भी ध्यान में रखा जाता है।
तो hotspot में पहला शब्द अगर कभी भी पूछा जाए कि hotspot का मीनिंग जो है या hotspot सेलेक्ट करने के लिए पहली प्राथमिकता क्या चीज को सबसे पहले ध्यान देंगे, तो वो होगी एंडेमिज्म, स्थानीय प्रजातियां। स्थानीय प्रजातियों का रेशियो अगर ज्यादा हो तो उसे हम hotspot के रूप में सेलेक्ट करते हैं। तो टू स्ट्रिक्ट क्राइटेरिया है जिनके आधार पे हम hotspot का सिलेक्शन करते हैं। दो क्राइटेरिया में पहला जो है वो स्पीसीज एंडेमिज्म। तो जो पहली स्थिति है <clears throat> वो है स्थानीय। तो दो कंडीशन होती है जहां स्थानिकता ज्यादा हो, कितनी हो, तो जनरली ये प्लांट में देखा जाता है। और अगर कोई एरिया है वहां पे 1500 स्पीसीज जो है वो वेस्कुलर प्लांट वाली हो और वो वहां की एंडेमिक स्पीसीज हो, यानी वो वहीं पे मिलती हो, वहां के अलावा और यानी 1500 ऐसी पादप प्रजातियां जिनमें जाइलम फ्लोएम होता है वो हो और वो 1500 स्पीसीज वहां की एंडेमिक हो। वैसे तो स्पीसीज तो 1500 से ज़्यादा कई हो सकती है, लेकिन एंडेमिक स्पीसीज अगर 1500 या दुनिया में टोटल जितनी है उसका 0.5% वहां पे एंडेमिक स्पीसीज हो तो उसे हम, तो पहली बात तो ये कि कम से कम 0.5% या 1500 संवहनीय पौधे हो जो केवल वहीं मिलते हैं, दूसरी जगह नहीं मिलते। तो पहली स्ट्रिक्ट कंडीशन कहें, क्राइटेरिया कहें, तो वो है एंडेमिक स्पीसीज कितनी है। क्या प्लांट की 1500 एंडेमिक स्पीसीज वहां पे है या दुनिया की टोटल स्पीसीज का 0.5% स्पीसीज वहां पे है, अगर है तो उसे हम hotspot के रूप में सेलेक्ट करेंगे। पहली कंडीशन तो ये है। दूसरी जो है degree of threaten. Degree of threaten का मतलब संकट की स्थिति है, यानी हमारे वजह से, मानवीय कारणों से वहां प्रजातियां विलुप्त हो रही है, और प्रजातियां कितनी विलुप्त हो रही है तो कि कम से कम 70% प्रजातियां जो है वो वहां की ओरिजिनल है, वो लॉस्ट हो चुकी है। तो ऐसी दो स्थितियों को जो पूरा करे उन क्षेत्रों को हम hotspot के रूप में सेलेक्ट करते हैं। तो बायोडाइवर्सिटी के hotspot वे होंगे जहां पे स्थानीय प्रजातियां हैं और मानवीय कारणों से संकट की स्थिति में हो, ऐसी स्थानों को हम hotspot कहते हैं या hotspot के रूप में सेलेक्ट करते हैं, तो उन्हीं को हम जैव विविधता के तप्त स्थल कहते हैं। तो बिल्कुल क्लियर हो गया होगा, कई बार एग्जाम में पूछा गया है पहले भी और आगे भी पूछने की संभावना जो है वो बहुत रहती है। तो <clears throat> ये जो टर्म दिया था वो नॉर्मन मेयर ने दिया था। hotspot शब्द जब का प्रयोग या हॉट ये कंसेप्ट जो दिया था कि हमें कुछ ऐसे स्थान है जहाँ पे एंडेमिक स्पीसीज बहुत ज़्यादा है और थ्रेटन भी है, संकटग्रस्त भी है, तो क्यों ना हम ऐसे एरियो को सेलेक्ट करके उनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाएं। तो ऐसा कंसेप्ट देने वाले पहले व्यक्ति या पहले इकोलॉजिस्ट कहें, पहले साइंटिस्ट कहें, तो वो ब्रिटेन के थे जिनका नाम था नॉर्मन मेयर, और 1988 में इन्होंने ये कंसेप्ट दिया था। तो नॉर्मन मेयर का नाम भी hotspot की जहाँ पे बात आए तो वहाँ पे उनका भी आना ही चाहिए। ओके, अब आज के दिन अगर देखें तो अब पहले सबसे पहले 25 hotspot सेलेक्ट किए गए थे, उसके बाद में 9 और उसमें ऐड किए तो 34 हो गए, उसके बाद में 2 और हो गए, तो अब टोटल जो है वो 36 hotspot पूरी दुनिया में है। तो दुनिया में टोटल hotspot जो है वो कितने हैं, तो सब 36 है। अब पूरी दुनिया के अंदर जो एरिया है उस एरिया का कितना परसेंट हिस्सा इन 36 में आ रहा है, तो केवल और केवल 2.3% एरिया जो है वो इन hotspot के अंतर्गत आता है। तो पूरी दुनिया का एरिया का केवल 2.3% ऐसा एरिया है जिसको hotspot के रूप में उस एरिया को सेलेक्ट किया हुआ है। अब दूसरी तरफ अगर स्पीसीज देखें, प्रजातियां देखें, पूरी दुनिया में जितनी स्पीसीज प्रजातियां मिलती है उनका कितना प्रतिशत इन केवल 2.3 परसेंटेज में है, तो वो लगभग 60% स्पीसीज जो है वो इस के अंतर्गत यहाँ पे है, यानी hotspot वाले एरिया जो है वहां पे है। तो कुल मिला के यहाँ पे तीन आंकड़े, तीन डाटा, एक दुनिया में आज के दिन कहें तो टोटल hotspot कितने हैं, तो सब 36 है। दुनिया का पूरा एरिया जो है उसका कितना प्रतिशत इन hotspot के पास में है, तो 2.3%। दुनिया की टोटल स्पीसीज जितनी है, प्रजातियां जितनी है, उनका कितना परसेंटेज hotspot में, तो 60% इन hotspot में है। अब इन 36 में से अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया में चार जो है वो उनका कुछ हिस्सा इंडिया में है। चार hotspot ऐसे हैं जिनका कुछ एरिया कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है, उनका कुछ एरिया जो है वो इंडिया में है। पहले दो थे, फिर दो और जो है उसके अंतर्गत एक्सटेंड करके उनको साथ में मिलाया, तो जो है वो अब टोटल जो है वो चार ऐसे hotspot हैं इन 36 में से जिनका थोड़ा या ज़्यादा एरिया इंडिया के अंदर है, इंडिया और उसके आसपास की कंट्रियों में। और बायोडाइवर्सिटी के hotspot जो हैं <coughs> उसमें 16% बायोडाइवर्सिटी जो है, यानी hotspot में टोटल स्पीसीज की 16% स्पीसीज जो है वो इंडिया में है।
तो यहाँ पे मोटे मोटे तौर पे आपको ये पता होना चाहिए कि दुनिया में टोटल 36 बायोडाइवर्सिटी के hotspot है और उनमें से चार जो हैं उनका रिलेशन इंडिया से है। तो ये सारी बातें यहाँ पे वापस हिंदी में लिखी हुई है। तो <clears throat> अब ये चार जो है इनके बारे में थोड़ा सा हम देख लेते हैं, क्योंकि पूरी दुनिया में जो है उनका तो इतना कुछ नहीं, बट इंडिया से रिलेशन जो है उन चार के बारे में थोड़ा सा हम देख लेते हैं कि कौन कौन से हैं। तो पहला है हिमालयन क्षेत्र। पहले हम इसको ईस्टर्न हिमालय जो है वो ही कहते थे, आजकल इसका थोड़ा उधर तक एक्सटेंड कर दिया है उसको, तो उसको हम द हिमालयन कहते हैं या हिमालयन क्षेत्र कहते हैं। तो हिमालयन क्षेत्र है। अब हिमालयन क्षेत्र कहाँ से कहाँ तक है, तो वैसे देखें तो हिमालयन क्षेत्र जो है यहाँ जो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है यहाँ से लगा के ये इंडिया का अच्छा खासा एरिया, ये जो नेपाल है वो नेपाल का एरिया, ये जो है भूटान का एरिया, ये वापस इंडिया जो है इसका एरिया, थोड़ा सा ऊपर वाला जो है वो <coughs> चाइना तक जो है यहाँ, तो ये एरिया पूरा जो है ये इसमें आता है। मेनली अगर इसकी बात करें तो हम तीन कंट्री की बात करते हैं, इंडिया, नेपाल और भूटान, इसमें ये फैला हुआ है। तो इंडिया, नेपाल और भूटान में, भारत के उत्तरी पूर्वी भाग के साथ साथ नेपाल, भूटान तक ये फैला हुआ है। पहली बात तो ये इसका एक्सपांशन कितना है, कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ है। दूसरी बात करें इसके कितना एरिया इंडिया के अंदर है, तो सब इसका जो है वो 44.4% इंडिया में है। अब दुनिया की सबसे ऊंची चोटी चाहे माउंट एवरेस्ट हो, चाहे इंडिया की सबसे ऊंची चोटी के टू हो, तो ये सारी की सारी इसी पूरे एरिया में स्थित है। यहाँ पे हजारों तरह की वनस्पतियां मिलती है, बहुत सारी उसमें एंडेमिक स्पीसीज भी है और बहुत सारे यहाँ पे एनिमल स्पीसीज जो है वो भी मिलती है। एनिमल स्पीसीज की अगर बात करें तो यहाँ पे जो हमने पीछे बहुत सी बार पिग्मी हॉग जो असम के अंदर छोटा एक शुअर जो है वो मिलता है, उसकी बात की थी, वो यहाँ मिलता है। हिमालयन तहार जो है वो हिमालयन में जो भेड़ के जैसा दिखने वाला हिमालयन तहार है। गंगा डॉल्फिन जो हमारी राष्ट्रीय विरासत पशु जो है, जलीय जलीय जीवों में राष्ट्रीय विरासत पशु जिसको हम बोलते हैं, गंगा और ब्रह्मपुत्रा नदी जो है इसमें मिलने वाली डॉल्फिन जो है जिसको गंगा डॉल्फिन कहते हैं वो है। सुनहरा लंगूर जो है बिल्कुल गोल्डन कलर के बाल वाला एक जो लंगूर बंदर जो है वो वहां पे मिलता है, तो सुनहरा लंगूर है। हिम तेंदुआ स्नो लेपर्ड जो है वो <coughs> इस एरिया में मिलता है। सिंगल हॉर्न राइनो जो है जिसकी भी बात हमने पहले की थी, तो एक सींग वाला गेंडा जो है जो मेनली असम जो है काजीरंगा नेशनल पार्क जो है वहां पे मिलता है, और वहां के साथ साथ और भी जगह मिलने वाला वो नीली भेड़।
वो है नामदफा उड़ने वाली गिलहरी जो है, फ्लाइंग स्क्वायरल, जो भी एंडेमिक स्पीसीज में और एंडेंजर्ड स्पीसीज में शामिल है। नामदफा नेशनल पार्क जो अरुणाचल प्रदेश का है वहाँ पे जो मिलती है, तो ये मुख्य रूप से यहाँ पे मिलने वाले एनिमल हैं जो <coughs> इस एरिया की एक प्रकार से पहचान है। तो कुल मिला के ये एक द हिमालयन जो hotspot है जिसका 44% हिस्सा जो है वो इंडिया में है और उसके अलावा मेजर रूप से नेपाल और भूटान में फैला हुआ एरिया। तो पहला तो ये हो गया। उसके बाद हम बात करते हैं दूसरा जो है वो है Indo Burma. Indo Burma area जो है, जैसा कि यहां से दिख रहा है कि ये बांग्लादेश का जो ये एरिया है, यहां से लगाएं इंडिया का ये वाला जो मणिपुर वाला और नागालैंड वाला मिजोरम वाला एरिया जो है, ये वाला एरिया है। उसके बाद में म्यांमार है, लाओस है, ये चाइना का जो साउथ में यूनान प्रोविंसेस है वो है, थाईलैंड है, कंबोडिया है, वियतनाम है और थोड़ा सा नीचे मलेशिया का हिस्सा। तो ये यहाँ वाला अगर आपको मैप क्लियर है तो बिल्कुल बांग्लादेश का जो बिल्कुल <clears throat> पूर्वी भाग है, उस पूर्वी भाग से स्टार्ट करके थोड़ा सा ब्रह्मपुत्रा के नीचे वाला जो इंडिया का एरिया है वो वाला एरिया, और उससे आगे Myanmar, Laos, Thailand, Cambodia, Vietnam और थोड़ा सा मलेशिया का हिस्सा जो है वो, तो कुल मिला के ये जो है पूर्वी बांग्लादेश से स्टार्ट होके मलेशिया तक फैला हुआ है और उसके बीच में ये ये कंट्री आ रहे हैं। यहाँ तक इसका विस्तार है, यहाँ पे ये है। अब इसमें से इंडिया में तो इसका छोट कम ही पार्ट है, हम देख रहे हैं कि मेजर पार्ट तो बिल्कुल ये नीचे है। तो इंडिया के अंदर थोड़ा सा हिस्सा है, और इंडिया में कितना है, केवल फाइव परसेंट इंडिया के अंदर इसका हिस्सा है पाँच प्रतिशत। जैसे वो forty four point four percent था तो फाइव परसेंट ये था। यहाँ पे बहुत सारी स्पीसीज मिलती है और विशेष रूप से ये जो फेमस है वो प्राइमेट्स के लिए फेमस है। प्राइमेट्स क्या होते हैं लोग साहब, प्राइमेट्स में बंदर भी आते हैं, लंगूर भी आते हैं, <coughs> गिब्बन भी आते हैं। तो ये विशेष रूप से प्राइमेट के लिए ये hotspot जो है ये काफ़ी फेमस है। तो यहाँ पे प्राइमेट्स की बहुत सारी प्रजातियां जो है वो यहाँ पे मिलती है। फ्रेश वाटर टर्टल यहाँ पे खूब मिलते हैं, ताजे पानी में रहने वाले कछुए वो है। कुछ पक्षी जो हैं, वाइट ईयर्ड नाइट हेरॉन है, ग्रे क्राउड <coughs> क्रॉकियस है, ऑरेंज नेक पैट्रिज है। जैसे ये कुछ बर्ड्स जो हैं, पक्षी जो हैं वो पर्टिकुलरली यही मिलते हैं, तो ये भी यहाँ पे मेनली पाए जाते हैं। तो दूसरा हम ये कहें तो इंडो बर्मा, इंडो बर्मा में इंडिया का तो थोड़ा सा ही पार्ट है और पूरा उधर नीचे वाला आसियान कंट्री जो है उन वाला एरिया जो है वो इसमें मेनली आता है।
तीसरा जो है वो वेस्टर्न घाट, वेस्टर्न घाट एंड श्रीलंका। तो पहले भी केवल वेस्टर्न घाट तक ही था, अब उसको आगे तक फैला के श्रीलंका तक कर दिया गया है। तो वेस्टर्न घाट एंड श्रीलंका, वेस्टर्न घाट जो है वो यहाँ हमारे इंडिया में देखें तो गुजरात का कुछ पोर्शन जो है यहाँ से लगा के महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका, तमिलनाडु, केरला, तो ये पूरा जो एरिया है ये, और साथ में श्रीलंका जो है उस पूरे एरिया में फैला हुआ area western Ghat and Sri Lanka. तो ये भारत के दक्षिण पश्चिम तटीय में और श्रीलंका का जो दक्षिण पश्चिमी उच्च भूमि क्षेत्र जो है उसमें है। इंडिया के अंदर बहुत बड़ा एरिया है इसका, लगभग 65% एरिया इंडिया में है इसका वेस्टर्न घाट जो है, सह्याद्री जिसको हम बोलते हैं। और वहाँ पे बहुत तरह की एंडेमिक, इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा एंडेमिक स्पीसीज प्रजातियां जो मिलती है वो वेस्टर्न घाट में ही मिलती है। और हमने जब स्टार्टिंग वाली क्लास में एंडेमिक स्पीसीज में बहुत सारी प्रजातियों की बातें की थी हमने कि लॉयन टेल मकेक्यू हो, <clears throat> चाहे नीलगिरी तहार हो, चाहे <clears throat> सीवेट हो, ये तो इंडिया का सबसे, अगर इंडिया आपको ये पूछा जाए कि भारत में जैव विविधता की दृष्टि से सबसे समृद्ध एरिया, सबसे रिच एरिया जो है वो कौन सा है, तो वो हम कहेंगे वेस्टर्न घाट जो है वो है। वहाँ पे बायोडाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा मिलती है। पूरे पूरे इंडिया के एरिया को देख लें तो उसमें सबसे most rich biodiversity area in India जो है वो ये है। ये इसके एंडेमिक स्पीसीज के बारे में हमने पहले भी की थी बातें, तो ये नंबर थर्ड पे। नंबर फोर्थ जो है वो सुंडालैंड। सुंडालैंड एरिया जो है वो बिल्कुल हमारा जो <clears throat> अंडमान और निकोबार में जो नीचे वाला ये निकोबार क्षेत्र है, यहाँ थोड़ा सा इसका फैलाव है। उसके बाद में देखें तो ये मलेशिया है और मेजर पार्ट जो इंडोनेशिया का है उस इंडोनेशिया का पार्ट इसमें शामिल है। उसके अलावा ये ब्रुनई है और थोड़ा सा फिलीपींस जो है ये उस यहाँ तक ये फैला हुआ है। तो मेजर पार्ट जो सुंडालैंड का है वो तो इंडोनेशिया है, लेकिन इंडोनेशिया के अलावा साथ साथ मलेशिया का हिस्सा भी है। यहाँ पे जो सिंगापुर है वो सिंगापुर भी है, और ये जो बोर्निया आइलैंड है जिसमें ब्रुनई भी आता है और इंडोनेशिया का पार्ट भी है और थोड़ा सा हिस्सा जो है फिलीपींस का, ये सब मिला के बनता है सुंडालैंड। तो सुंडालैंड जो है भारत का जो ग्रेट निकोबार है वहां से स्टार्ट होता है और उसमें इंडोनेशिया है, मलेशिया है, सिंगापुर है, ब्रुनई है और फिलीपींस यहाँ तक पूरा फैला हुआ ये सुंडा लैंड है। तब इंडिया के अंदर तो बहुत थोड़ा सा पार्ट 1.28 पार्ट परसेंट जो है इतना सा एरिया ही है, जैसा कि हम ये यहाँ पे देख रहे हैं, तो थोड़ा सा हिस्सा ग्रेट निकोबार का है वो है, अदरवाइज बाकी पूरा का पूरा जो है वो इधर ही है। फिर भी चूंकि थोड़ा सा हिस्सा है तो हम कहते हैं कि इंडिया में इसका थोड़ा विस्तार है। अब यहाँ पे ये एरिया हमने मैंग्रोव की जब बात की थी तब हमने मैंग्रोव और कोरल रीफ की बात की थी, तो यहाँ पे खूब सारी मैंग्रोव वेजिटेशन जो है वो मिलती है। तो यहाँ पे मैंग्रोव है, कोरल रीफ है, बहुत तरह की जो कोरल प्रवाल भित्तियां जिनकी बात की थी वो है, वेल यहाँ पे भी है, ड्यूगोंग जो है जो एक प्रकार से <clears throat> हमारे इस <clears throat> अंडमान निकोबार जो है यहाँ पे भी मिलती है। तो ये ड्यूगोंग जो है ये इस एक्चुअली इसका क्या है कि अभी रिसेंटली थोड़े टाइम पहले, रिसेंटली का मतलब दो एक दो सौ साल पहले एक स्टेलर सी काउ जिसकी हमने बात की थी, जो रशिया वाले उस समुद्रों में मिलता था, उसका बहुत नज़दीकी है ये ड्यूगोंग, और वो चूंकि पूरी तरह से विलुप्त हो चुकी है और हो सकता है आने वाले टाइम में ये भी उस स्थिति में आ जाए, तो उसको लेके भी प्रोटेक्शन इसका किया जाता है। विभिन्न प्रकार के टर्टल जो है, क्रोकोडाइल है, प्राण है, झींगा, झींगा खाते हैं जो सी फूड में जो आता है, तो प्राण विभिन्न प्रकार के क्रोकोडाइल है, टर्टल है, ये सारे के सारे यहाँ पे मुख्य रूप से मिलते हैं। तो कुल मिला के बायोडाइवर्सिटी के hotspot से संबंधित अगर कोई भी सवाल पूछा जाए तो हमारे को पहली बात एंडेमिज्म जरूर लिखना है, दूसरी बात थ्रेटन जरूर लिखना है, उसके बाद नॉर्मन मेयर का नाम लिखना है, और उसके बाद दुनिया के 36 हैं उसमें से चार इंडिया के हैं, चार इंडिया के नाम लिख दीजिए, और उसका कौन कौन सा एरिया है वो थोड़ा सा आइडिया हमने यहाँ पे करवा दिया है। बहुत डिटेल में वैसे भी हमारे एग्जामों में जो है यहाँ RAS में तो पूछा जाता नहीं है, UPSC में जरूर, IAS में जरूर पूछे जाते हैं, तो <clears throat> उसमें भी काफ़ी आपकी हेल्प जो है वो यहाँ से हो जाएगी। तो ये थे आपके पहला टॉपिक hotspot. अब hotspot में भी कुछ जो है जिनको हॉटेस्ट hotspot कहते हैं, ये जो 36 है इनमें से भी कुछ ऐसे हैं जिनको हॉटेस्ट hotspot मतलब एंडेमिक स्पीसीज जहां होती है उनको हम hotspot के रूप में सेलेक्ट करते हैं। अगर एंडेमिक स्पीसीज का रेशियो और भी ज्यादा हो, यानी टोटल 36 है उसमें से भी कुछ ऐसे हैं जहां पे एंडेमिक स्पीसीज बहुत ही ज्यादा है, तो ऐसे एरिया को हम हॉटेस्ट hotspot कहते हैं। तो हॉटेस्ट hotspot अभी कभी भी पूछा जाए तो हम ये कहेंगे कि जहां पे स्थानीय प्रजातियों का अनुपात और ज्यादा हो, बहुत ज्यादा हो, अधिक हो, प्रचुरता से पाई जाती है तो उन्हें जो अत्यधिक जो है वो hotspot या हॉटेस्ट hotspot ये कहते हैं। तो दुनिया के टोटल जो है वो 36 की हमने बात की थी, उसमें से आठ ऐसे एरिया सेलेक्ट किए हैं जो एरिया हॉटेस्ट hotspot में आते हैं। कौन से आठ हैं? तो मेडागास्कर पता ही है आपको, मेडागास्कर हमने कल बताया था, मेगा डाइवर्स जो स्टेट बताए थे उन मेगा डाइवर्स सत्रह में एक मेडागास्कर का नाम भी था। तो मेडागास्कर में बायोडाइवर्सिटी की जो एंडेमिज्म है वो बहुत ज़्यादा है। तो मेडागास्कर, फिलीपींस अपने आप में एक जो है वो जो फिलीपींस का थोड़ा सा एरिया जो है वो तो इसमें हमने सुंडालैंड वाले में कह दिया था, लेकिन उसके ऊपर वाला एरिया जो है वो अपने आप में एक पूरा hotspot है और वहां पे भी बहुत तरह की बायोडाइवर्सिटी मिलती है। तो फिलीपींस जो है वो है। सुंडालैंड भी अपने आप में जो इंडिया में थोड़ा सा पार्ट है इसका, तो ये भी हॉटेस्ट hotspot में आता है। ब्राज़ील, चूंकि वहाँ पे अमेजन के फॉरेस्ट वगैरह ये जो है ब्राज़ील और ब्राज़ील से उधर अटलांटिक फॉरेस्ट जो है उसमें भी बायोडाइवर्सिटी की स्थानीय प्रजातियां बहुत ज़्यादा है, तो वो भी उसमें है। करेबियन सी वाला जो एरिया है वहाँ पे भी खूब तरह की एंडेमिक स्पीसीज है और वो भी एक चूंकि बायोडाइवर्सिटी का hotspot है तो ये हॉटेस्ट में भी इंक्लूड है। इंडो बर्मा जो है, इंडो बर्मा भी हॉटेस्ट hotspot की कैटेगरी में आता है, तो इंडिया का सुंडालैंड भी है, ये भी है। वेस्टर्न घाट और श्रीलंका वाला ये जो है जिसमें इंडिया की बहुत बड़ा हिस्सा है, 65% है, तो ये भी हॉटेस्ट hotspot की श्रेणी में आता है। Eastern arc and coastal forest of Tanzania और केन्या, तो ये भी एक hotspot है, तो यहाँ भी बायोडाइवर्सिटी ज़्यादा होने की वजह से इसको भी आठ में सम्मिलित किया गया है। तो कुल ये आठ है। तो इसका मतलब ये हो गया कि इंडिया का जो द हिमालयन है उसको छोड़ के बाकी वाले तीनों जो है वो तीनों हॉटेस्ट hotspot की कैटेगरी में आते हैं। अब चूंकि इन दोनों में एक में 1.28 और एक में 0.5% ही है, तो हमारा जो है वेस्टर्न घाट, क्योंकि ये बड़ा पोर्शन इंडिया में है तो ये इंडिया का तो हॉटेस्ट hotspot कहें तो एंडेमिक स्पीसीज की बहुत ज़्यादा यानी प्रचुरता अगर है तो उसको हम हॉटेस्ट hotspot कहते हैं। तो <clears throat> ये था hotspot और हॉटेस्ट hotspot. एक शब्द और आता है biosphere reserve. Biosphere reserve UNESCO ने 1971 में एक एमएबी प्रोग्राम स्टार्ट किया था, मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम।
ये एमएबी प्रोग्राम जो था, उस प्रोग्राम में ये डिसाइड किया गया था कि कुछ ऐसे एरिया आइडेंटिफाई किए जाएंगे जहां प्रोटेक्शन करना है हमें, और उसके लिए यूनेस्को जो है समय समय पे गाइडलाइन जारी करेगा और उस गाइडलाइन के तहत वहाँ स्पीसीज को और पूरे वहाँ के इकोसिस्टम को प्रोटेक्ट किया जाएगा। तो कुल मिला के 1971 में, ये सन भी दो साल पहले हमारे एग्जाम में पूछा गया था, तो 1971 में man and biosphere programme UNESCO ने स्टार्ट किया था। उसी प्रोग्राम के तहत बायोस्फीयर रिजर्व जो है वो डिक्लेयर किए जा रहे हैं। वहाँ की जो गवर्नमेंट है, देश की नेशनल गवर्नमेंट जो है वो बायोस्फीयर रिजर्व डिक्लेयर करती है और यूनेस्को को लगता है कि उसे यूनेस्को की लिस्ट में लेना चाहिए, तो यूनेस्को उसे अपनी लिस्ट में ले लेता है और लिस्ट में लेने के बाद में वहाँ जो है वो यूनेस्को भी अपनी तरफ से कुछ सपोर्ट जो है वो प्रोवाइड करवाता है, जिससे बायोडाइवर्सिटी को बहुत अच्छे तरीके से प्रोटेक्ट किया जा सके। तो ये एक जो है इंटर गवर्नमेंटल साइंटिफिक प्रोग्राम है। सभी देशों की जो है सरकारें जो है उनके सहयोग से वैज्ञानिक जो है उनका सपोर्ट लेते हुए इनमें प्रोटेक्शन और रिसर्च जो है वो की जाती है। और इसका जो मकसद था वो मनुष्य और एनवायरनमेंट के बीच में जो रिलेशन है उस रिलेशन को हम और मजबूत कैसे कर सकते हैं, जिससे मनुष्य ये समझे कि एनवायरनमेंट मेरे लिए ज़रूरी है और एनवायरनमेंट से चूंकि हम बहुत सारी चीज़ें प्राप्त करते ही हैं, बहुत सारी चीज़ें हम लेते ही हैं, तो हम उनकी इम्पोर्टेंस को समझें और इम्पोर्टेंस को समझ के उसके अनुसार हम उस एनवायरनमेंट का यूज़ भी करें और साथ में उसको प्रोटेक्शन भी करें। यानी डेवलपमेंट में एनवायरनमेंट का जो रोल है वो रोल ऐसा हो कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट की तरफ बढ़े, तो ये चीज़ हो। तो कुल मिला के क्या मकसद था, ये प्रोग्राम क्यों स्टार्ट किया गया था, तो मकसद सीधा सीधा एक लैंग्वेज, एक सेंटेंस में अगर कहें तो हम ये कहेंगे कि मनुष्य और पर्यावरण के मध्य जो संबंध है वो कैसे सुधारा जाए, तो उस पर और उस पर वैज्ञानिक आधार जो है वो उपलब्ध कराना इसका मकसद था। तो बायोस्फीयर रिजर्व जो है, तो कुल मिला के ये सारे के सारे प्रोटेक्टेड एरिया हैं, चाहे hotspot हो, चाहे बायोस्फीयर रिजर्व हो, चाहे आगे हम नेशनल पार्क की बात करेंगे, सेंचुरी की बात करेंगे, इन सब की बात करेंगे, इन सब का मकसद यही है कि वहाँ पे जो भी इकोसिस्टम है वहाँ का, वहाँ की जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है उन सबको प्रोटेक्ट करना। तो प्रोटेक्ट करने के लिए अलग अलग तरीके हैं, अलग अलग संस्थाएं हैं, अलग अलग सपोर्ट है, अलग अलग ऑब्जेक्टिव हैं, तो उन सब के लिए ये जो किए जाते हैं तो बायोस्फीयर रिजर्व।
बायोस्फीयर रिजर्व के क्या ऑब्जेक्टिव हैं, बायोस्फीयर रिजर्व कैसे काम करता है, तो उसके लिए यूनेस्को जो है उसने और यूएनईपी जो है, यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम और यूएनईपी, इन दोनों ने मिलकर एक टास्क फोर्स बनाया। और वो जो टास्क फोर्स है उसने, या फोर्स का मतलब कभी भी सेना ही हो ऐसा नहीं है, कोई भी दल हो सकता है जो उसके संबंध में बात करे। तो एक ऐसी कमेटी बनाई और उसको कहा कि इनके हमारे मकसद क्या होंगे, ऑब्जेक्टिव क्या होंगे, फंक्शन क्या होंगे। तो इन्होंने, इस टास्क फोर्स ने तीन ऑब्जेक्टिव डिसाइड किए कि साहब ये बायोस्फीयर रिजर्व के ऑब्जेक्टिव हैं या बायोस्फीयर रिजर्व के फंक्शन हैं। तो कभी भी एग्जाम में ये पूछा जाता है तो हम इन तीन का अगर जिक्र करते हैं तो बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में हमारी नॉलेज जो है वो अच्छी खासी मानी जा सकती है। तो एक टास्क फोर्स बनाया था, किसने बनाया था? यूनेस्को ने और यूएनईपी ने। तो <clears throat> इन्होंने जो बनाया उसने तीन कैटेगरी में डिवाइड किया। उसमें एक कंजर्वेशन, नाम से पता चल रहा है संरक्षण। किसका संरक्षण करना? तो साहब बायोडाइवर्सिटी का करना है तो बायोडाइवर्सिटी के साथ साथ में पूरे इकोसिस्टम का भी करना होगा और उस पूरे एरिया का भी करना होगा। इकोसिस्टम से भी बड़ा जो है वो आता है लैंडस्केप, लैंडस्केप का, इकोसिस्टम का, स्पीसीज का और जेनेटिक वेरिएशन जो है, इन सब को हमें प्रोटेक्ट करना है, इन सब का हमें जो है वो कंजर्वेशन करना है। और मानव गतिविधियों की वजह से, प्राकृतिक रूप से मानवीय गतिविधियों के कारण जो परिवर्तन है उसके हमें निगरानी रखनी है, उसके हमें मॉनिटर करना है। तो कुल मिला के हमारी वजह से वहां पे क्या-क्या चेंज हो रहे हैं, बदलाव हो रहे हैं, उनको मॉनिटर करना और साथ में उनका प्रोटेक्शन करना, उनका कंजर्वेशन करना। किसका कंजर्वेशन करना? तो सब दृश्य भूमि, लैंडस्केप, इकोसिस्टम, प्रजातियां और आनुवंशिक वेरिएशन जो आ रहे हैं, बदलाव जो चेंज हो रहे हैं, उन सबको प्रोटेक्ट करना पहला मकसद। तो एक भाषा में और सिंपल भाषा में हम कह दें तो जैव विविधता का संरक्षण करना, एक मकसद तो इसका ये है। तो बायोस्फीयर रिजर्व क्यों घोषित किए जाते हैं? तो सब जैव विविधता का संरक्षण करने के लिए। तो जैव विविधता के संरक्षण में सारी बातें वो आ ही जाती है। तो और हमारी वजह से, हमारी ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से जो बदलाव हो रहे हैं उनको लगातार मॉनिटर करना, लगातार चेक करना कि ऐसा नहीं हो कि हमारी वजह से ऐसे बदलाव आ जाए कि वहाँ की पूरी बायोडाइवर्सिटी ही लॉस्ट हो जाए, नुकसान हो जाए। दूसरा जो है वो लॉजिस्टिक सपोर्ट। लॉजिस्टिक का मतलब तार्किक रूप से, लॉजिस्टिक का मतलब नीतिगत रूप से सपोर्ट करना। नीतिगत रूप से या तार्किक रूप से कैसे सपोर्ट करना, तो सीधा सीधा इसमें आता है रिसर्च और एजुकेशन। दो बातें, रिसर्च और एजुकेशन।
तो जगह जगह पे ऐसे रिसर्च सेंटर एस्टेब्लिश करना और उन रिसर्च सेंटर के माध्यम से जो हमें नई चीज़ें पता चलती है उन सबको दूसरे कंट्री हैं, दूसरे जो एरिया हैं वहाँ पे उनको एक्सचेंज करना, आदान प्रदान करना, जिससे उस पूरे के पूरे हम इकोसिस्टम को, पूरे एनवायरनमेंट को और अच्छे तरीके से प्रोटेक्ट कर सकें। तो कुल मिला के रिसर्च और एजुकेशन से संबंधित सारी इंफॉर्मेशन, सारी सूचनाएं जो है उनको साझा करना, उनको एक दूसरे को बताना, इन के माध्यम से ट्रेनिंग देना कि कैसे हम बायोस्फीयर रिजर्व के माध्यम से बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो कुल मिला के लॉजिस्टिक सपोर्ट में ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अनुसंधान एवं अध्ययन हेतु शोध केंद्रों की स्थापना करना, पहले रिसर्च सेंटर एस्टेब्लिश करना, उसके बाद में विभिन्न केंद्रों के मध्य सूचनाओं का आदान प्रदान करना और विभिन्न कार्यक्रमों को मॉनिटर करना और संरक्षण संबंधी प्रशिक्षण संस्थान जो है वो एस्टेब्लिश करना, ये सारे के सारे काम करना। तो लॉजिस्टिक सपोर्ट में सीधा सीधा आपको इतना ही, एजुकेशन, रिसर्च और एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन, तीन शब्द अगर कहें तो हम ये कह सकते हैं कि उससे संबंध में एजुकेशन को जो है वो आ, लेना, रिसर्च सेंटर एस्टेब्लिश करना, रिसर्च सेंटर की जो रिसर्च है उसकी इंफॉर्मेशन को एक देश से दूसरे देश को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे इजीली जिसको कम्युनिकेट किया जा सके तो वो करना और इस सब को पूरे को मॉनिटर करना। तो दूसरा जो है वो लॉजिस्टिक सपोर्ट। तीसरा जो है वो डेवलपमेंट। कैसा डेवलपमेंट? तो सब सतत विकास, पर्यावरण सतत रूप से चलता रहे, डेवलपमेंट की एक्टिविटी भी चलाओ। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि कंजर्वेशन का मतलब कभी भी ये नहीं होता है कि पूरी तरह से बस उसको उसके हवाले छोड़ दो या वहाँ पे हमारे फायदे के कोई एक्टिविटी न चलाओ, ऐसा कभी भी पॉसिबल होता नहीं है। क्योंकि हमारी बहुत सारी जो कम्युनिटी, बहुत सारे जो लोग हैं, बहुत सारी पॉपुलेशन जो है वो सीधे सीधे फॉरेस्ट पे डिपेंडेंट है और उन फॉरेस्ट में ही वो प्रजातियां हैं। तो जो उन पे डिपेंडेंट है उनको अगर इकोनॉमिक रूप से हम एम्पावर नहीं करेंगे और उसको वहां से फायदा नहीं मिलेगा तो वो कभी भी उन चीज़ों का सपोर्ट नहीं करेंगे, और उन चीज़ों का अगर वो सपोर्ट नहीं करेंगे तो उनके सपोर्ट के बिना हम वहाँ की प्रजातियों को बचा लें इसकी संभावना थोड़ी कम रहती है। तो कुल मिला के वहाँ के आसपास के जो लोग हैं उनको भी इसका एडवांटेज मिलता रहे, उसमें हम बीच में बहुत ज़्यादा रेस्ट्रिक्शन उन पे ऊपर न लगाएं तो उनको भी थोड़ा थोड़ा एडवांटेज मिलता रहे और प्रोटेक्शन भी हो जाए, कंजर्वेशन भी हो जाए। तो कुल मिला के डेवलपमेंट भी होना चाहिए जिससे एनवायरनमेंट में डेवलपमेंट ऐसा होना चाहिए जो सतत रूप से हो। तो जैव आरक्षित क्षेत्र सतत पर्यावरण सतत विकास का लक्ष्य प्राप्त करने के लिए पर्यावरण संरक्षण, भूमि संरक्षण और विकास कार्यों के मध्य संतुलन स्थापित करते हैं। तो बैलेंस बनाना, एनवायरमेंट और डेवलपमेंट के बीच में एक बैलेंस बनाना जिससे हम डेवलपमेंट भी चलता रहे और एनवायरमेंट भी प्रोटेक्ट रहे। तो दोनों में ऐसा नहीं है कि हम पूरा ध्यान डेवलपमेंट पे ही दे रहे हैं और एनवायरमेंट को पूरी तरह से समाप्त कर रहे हैं, ऐसा भी नहीं हो, तो दोनों साथ साथ चलते रहे। ऐसी स्थिति हो तो हम उसको जो है वो कहेंगे कि डेवलपमेंट। तो लोकल लेवल के जो लोग हैं उनका इकोनॉमिक डेवलपमेंट चलता रहे और साथ साथ में ये सस्टेनेबल होना चाहिए <clears throat> culturally, socially और इकोलॉजिकली, तो ऐसा डेवलपमेंट भी चलता रहे। तो कुल मिला के तीन नाम बिल्कुल आपको पता होने चाहिए कि जब भी ये पूछा जाए कि बायोस्फीयर रिजर्व के ऑब्जेक्टिव क्या है तो आप कहेंगे कंजर्वेशन, लॉजिस्टिक सपोर्ट और डेवलपमेंट। विकास भी होना चाहिए, रिसर्च एजुकेशन भी होनी चाहिए और संरक्षण भी होना चाहिए। बायोडाइवर्सिटी का संरक्षण भी हो, उस पर रिसर्च भी हो, एजुकेशन भी हो और आसपास के लोगों का डेवलपमेंट भी हो। डेवलपमेंट लेकिन कैसा होना चाहिए? सस्टेनेबल डेवलपमेंट होना चाहिए, वो हो तो हम उसको कहेंगे। तो बायोडाइवर्सिटी के जो बायोस्फीयर रिजर्व हैं उनके ये तीन जो है वो ऑब्जेक्टिव है। ऑब्जेक्टिव फंक्शन वगैरह ये कभी भी होता। अब बायोस्फीयर रिजर्व जो है वो जो एरिया है उस एरिया को यूनेस्को जो है वो ये कहता है कि साहब आप तीन पार्ट में डिवाइड कर दो। कौन कौन से तीन पार्ट? तो ये जो बीच वाला एरिया है इस एरिया को हम बोलते हैं कोर एरिया। कोर के बाद वाला जो है उसको हम बोलते हैं बफर, और उसके बाहर वाला जो है वो ट्रांजिशन जोन होता है। तीन नाम सीधे सीधे, कोर, बफर और ट्रांजिशन। क्या डिफरेंस है इनमें? तो कि ये जो कोर एरिया है इस कोर एरिया में ह्यूमन एक्टिविटी रेस्ट्रिक्ट होगी, ह्यूमन एक्टिविटी नहीं होगी। अब ह्यूमन एक्टिविटी में केवल इतनी एक्टिविटी होगी कि यहाँ के प्रोटेक्शन के लिए हमने जिन ऑफिसर्स को अपॉइंट किया है कि आपकी ड्यूटी है कि यहाँ पे पूरी तरह से एक्टिविटी रेस्ट्रिक्ट रहे और आप इसको केवल मॉनिटर करो, उसका समय समय पे सर्वेलेंस करो, निगरानी रखो, बस वो लोग वहां जा सकते हैं और कोई भी नहीं, और वो भी केवल उस पर्पज से। यानी एक पेड़ टूट के गिर गया है तो वहीं गिरेगा, वहीं सड़ेगा, लेकिन उसको इधर से इधर नहीं करना है। वो लकड़ी जो है उसको वहां से उठाना ही नहीं है। ऐसा नहीं है कि अब गिर तो वैसे ही गया है तो ले लेते हैं, अपने काम में ले लेते हैं। अब फॉरेस्ट के अधिकारी कुछ ऐसा करते होंगे, लेकिन अगर वैसा भी करते हैं तो वो गलत है, यानी उनको ऐसा कुछ भी नहीं करना है।
तो ऐसा जो एरिया है उसको हम बोलते हैं कोर जोन, यानी ह्यूमन एक्टिविटी कुछ भी नहीं, हमें उसमें इंटरफेयर नहीं करना है। केवल और केवल क्या किया जा सकता है, तो सब मॉनिटरिंग की जा सकती है। जैसे हमने यहाँ पे दिखाया ये कोर एरिया है और इसमें केवल मॉनिटरिंग हो सकती है। मॉनिटरिंग कौन करेगा, तो गवर्नमेंट के जो अधिकारी हैं जिनको इसके लिए अपॉइंट किया है कि आपको मॉनिटरिंग करनी है, तो वो कर सकते हैं। उसके अलावा उस एरिया में और कुछ भी नहीं होगा। ओके, उसके बाद में दूसरा जोन जो है वो बफर जोन है, जो इससे जस्ट बाहर वाला एरिया है वो बफर जोन। बफर जोन में क्या क्या हो सकता है, तो सब बफर जोन में जैसे हम ये बफर जोन कहते हैं और उस बफर जोन में एक है ई फॉर एजुकेशन, तो एजुकेशन और ट्रेनिंग यहाँ पे हो सकती है। यहाँ कौन कौन सी नई स्पीसीज है कौन सी नहीं है उसको लेके एजुकेशन, एजुकेशन के साथ साथ में रिसर्च हो सकती है। जैसे आर लिखा है हमने रिसर्च, तो रिसर्च स्टेशन जो है वो वहाँ पे बिल्कुल जाके एक रिसर्च साइट के आधार पे वहाँ पे रिसर्च कर सकते हैं। तो एजुकेशन हो सकता है, रिसर्च हो सकता है और थोड़ा बहुत जो है वो <coughs> टूरिज्म और रिक्रिएशन, मनोरंजन हो सकता है, पर्यटन हो सकता है। हम घूमने के लिए जाते हैं तो उन एरिया में बफर एरिया तक जो है वहाँ पे हम जा सकते हैं, जिससे कोर जोन के कोई एनिमल वगैरह जो है वो कभी कभी इधर आए हमें दिख जाए तो अच्छी बात है, नहीं दिखे तो कोर एरिया में हम नहीं जा सकते। तो ये इसमें हो सकता है। थोड़े बहुत ये मकान वगैरह भी दिखा रखे हैं कि बिल्कुल पास में अगर वहाँ पे कोई है तो वो थोड़ा बहुत चल सकता है। और उसका बाहर वाला जो एरिया है उसको हम ट्रांजिशन जोन बोलते हैं, और उस ट्रांजिशन जोन में बिल्कुल लोग रहने वाले हैं तो वो आराम से रह सकते हैं, कोई दिक्कत है नहीं। छोटी मोटी डेवलपमेंटल एक्टिविटी जो है, हल्की फुल्की माइनिंग का काम हो रहा है तो हो सकता है। आसपास के लोग वहाँ फल फ्रूट इकट्ठे करते हैं, सब्जियाँ वगैरह अगर हो रही है वो इकट्ठा कर रहे हैं, या वहाँ पे जंगली पेड़ जो हैं उनके ऊपर कुछ प्रोडक्ट गोंद वगैरह या ऐसा लग रहा है तो वो उसका इकट्ठा कर सकते हैं। ऐसी एक्टिविटी जो है उन एक्टिविटी की अपने जानवरों को वहाँ चरा सकते हैं। तो ऐसी एक्टिविटियाँ जो है वो इस एरिया में हो सकती है। तो कुल मिला के तीन जो है पार्ट में इसको डिवाइड किया हुआ है कि <coughs> कोर जोन, बफर जोन और ट्रांजिशन जोन। अब थोड़ा थोड़ा यहाँ पे लिखा हुआ है कि कोर जोन क्या होता है, बफर जोन क्या होता है और ट्रांजिशन जोन क्या होता है। तो कोर जोन है सबसे इनर पार्ट है और यहाँ पे ह्यूमन एक्टिविटी की परमिशन नहीं होती है, केवल और केवल पर्यावरणीय दशाओं के पर्यवेक्षण एवं नियमित मॉनिटरिंग के अलावा। तो human activity except surviving and regular monitoring of environmental condition, उसको हो सकता है गवर्नमेंट ऑफिसर के लोग जो हैं, जो उसके लिए अपॉइंट है, जो एम्प्लॉई है, वो जा सकते हैं, उसके अलावा अंदर और कोई भी नहीं जा सकता। बफर जोन जो बीच वाला भाग है, उसको हम बोलते हैं। और ह्यूमन एक्टिविटी हो सकती है वहाँ पे, एजुकेशन, रिसर्च है, टूरिज्म है, ये इसकी वहाँ पे परमिशन है। लेकिन माइनिंग की वगैरह ऐसी कोई परमिशन वहाँ पे नहीं है। सबसे बाहर वाला जो एरिया है उस एरिया को ट्रांजिशन जोन बोलते हैं, या हिंदी में इसको हेरफेर जोन भी कह सकते हैं, या आवंतर जोन भी कह सकते हैं, तो आवंतर क्षेत्र भी कह सकते हैं। ये बाहर वाला है। अब इसकी एक तो जो है बाउंड्री कोई फिक्स नहीं होती है कि ये यहाँ तक होगा, बाकी वालों की तो बाउंड्री फिक्स होती है, लेकिन उसकी कोई बाउंड्री फिक्स नहीं होती है कि यहाँ तक ये है। वो आसपास का एरिया जो है वो पूरा का पूरा हम डिक्लेयर कर देते हैं कि ये क्या ट्रांजिशन जोन है। यहाँ पे डेवलपमेंट के काम बिल्कुल हो सकते हैं। जैसे ये मैंने कुछ काम यहाँ पे लिखे हैं, तो ये सारे काम जो वहाँ की स्थानीय समुदाय है, स्थानीय समुदाय वहाँ पे कर सकता है। तो बायोस्फीयर रिजर्व का मकसद ये भी है कि वहाँ की जो लोकल पब्लिक है उस लोकल पब्लिक को उसका एडवांटेज मिलना चाहिए, और लोकल पब्लिक को उसका एडवांटेज मिलेगा तो वो प्रोटेक्शन में, कंजर्वेशन में आ, साथ देंगे, सहयोग करेंगे। और उनको अगर इसका सपोर्ट नहीं मिलेगा तो वो उसका सहयोग नहीं करेंगे, हेल्प नहीं करेंगे। अब बायोस्फीयर रिजर्व की बात करें तो <clears throat> इंडिया के अंदर बायोस्फीयर रिजर्व जो है वो 18 बायोस्फीयर रिजर्व है आज के दिन तक जो है। 2011 में लास्ट पन्ना जो है उसको बायोस्फीयर रिजर्व डिक्लेयर किया था। उसके बाद भारत सरकार ने और किसी भी एरिया को बायोस्फीयर रिजर्व डिक्लेयर नहीं किया है। तो 2011 से अभी तक जो है वो टोटल 18 बायोस्फीयर रिजर्व इंडिया के अंदर है। तो आज के दिन अगर बात करें तो 18 बायोस्फीयर रिजर्व है। अब इनमें से 11 जो है वो यूनेस्को की लिस्ट में है। पूरे के पूरे 18 ने को यूनेस्को ने अपनी लिस्ट में इसको शामिल नहीं किया है। यूनेस्को की लिस्ट में है जो 11 है, 11 है। यूनेस्को की लिस्ट जो है उसको world network of biosphere reserve बोलते हैं। तो ये पूछा जाए कि world network of biosphere reserve में इंडिया के कितने बायोस्फीयर रिजर्व हैं, तो वर्ल्ड नेटवर्क में 11 है। अब इन 11 में सबसे लास्ट जो है वो कंचनजंगा है, और वो 2018 में इसमें शामिल हुआ था। तो जुलाई 2018 में कंचनजंगा को यूनेस्को ने अपनी लिस्ट में शामिल किया। उसके बाद से इसमें जो हो गए वो ग्यारह बायोस्फीयर रिजर्व हो गए। अब इंडिया में ये कौन कौन से हैं ये बिल्कुल आपको पता होना ही चाहिए, और इसको लेके एग्जाम में बहुत सारे सवाल पूछे भी जाते ही हैं। तो इंडिया के अंदर बायोस्फीयर रिजर्व जो है वो इंडिया में ये प्रोग्राम जो स्टार्ट हुआ था वो 1986 में हुआ था, और पहला जो है वो नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व पहला घोषित हुआ था, तो क्योंकि ये सारे गवर्नमेंट ने अपनी अपनी परमिशन दे के एमएबी प्रोग्राम स्टार्ट करवाया था, उस समय ये कहा था कि गवर्नमेंट जो है वो अपने लेवल पे बायोस्फीयर रिजर्व डिक्लेयर करे। तो भारत में बायोस्फीयर रिजर्व प्रोग्राम जो स्टार्ट हुआ वो 1986 में हुआ और भारत ने पहला बायोस्फीयर रिजर्व डिक्लेयर जो किया था वो नीलगिरी को किया था। नीलगिरी की पहाड़ियां हैं, सह्याद्री जिनको हम बोलते हैं वेस्टर्न घाट में, वो है। अब ये नीलगिरी जो है वो ये तीन राज्यों में फैला हुआ है। इसका कुछ एरिया कर्नाटका में है, कुछ केरला में है और कुछ जो है तमिलनाडु में है। तो इसको तीन स्टेट के इस बॉर्डर पे दिखाया है, इससे यही कहा जा सके कि नीलगिरी जो है इन तीन स्टेट में फैला हुआ है, कर्नाटका, केरला और तमिलनाडु, इन तीन में। और चूंकि ये वेस्टर्न घाट का पार्ट है, यहाँ पे खूब बायोडाइवर्सिटी है और एंडेमिक स्पीसीज वो भी खूब सारी है, तो ये नीलगिरी पहला। अब समय समय पे भारत सरकार ने इनको अलग-अलग समय पे घोषित किया ही था, सभी के सन याद रखने का कोई वो है नहीं, कुछ खास विशेषता है तो उसके बारे में ध्यान रखने की है। अब ये जो है नेशनल पार्क में भी आएंगे, टाइगर रिजर्व जो है उनमें भी इनमें से कई नाम आएंगे, तो ये बार-बार तो हमें मोटे तौर पे ये पता होना चाहिए कि कौन सा बायोस्फीयर रिजर्व कहाँ पे है। सबसे पहली बात, किस स्टेट में है, किस राज्य में फैला हुआ है, ये सबसे पहली बात पता होनी चाहिए। फिर उसके बाद में जब उसको और थोड़ा डिटेल देखेंगे आगे तो उसमें इसमें कौन से एनिमल है या कौन से प्लांट है या और कोई उनकी खास विशेषता है तो उसकी हम बात करेंगे। <clears throat> अब यहाँ से ही अगर ऊपर की तरफ हम चलते हैं तो केरला के अंदर <clears throat> और तमिलनाडु का कुछ एरिया जो है उसमें एक है अगस्त्य मलाई। तो अगस्त्य मलाई भी एक बायोस्फीयर रिजर्व है जो केरला और तमिलनाडु उसमें फैला हुआ है। यहाँ पे गल्फ ऑफ मन्नार, गल्फ की खाड़ी जो है, मन्नार की खाड़ी जो है, उस मन्नार की खाड़ी ये भी एक बायोस्फीयर रिजर्व है। और चूंकि ये भारत का पहला जो है वो मैराइन <clears throat> जलीय क्षेत्र, समुद्री क्षेत्र का नेशनल पार्क भी यही था। और इन बायोस्फीयर रिजर्व में एरिया वाइज अगर देखें तो सबसे बड़ा जो है लार्जेस्ट बायोस्फीयर रिजर्व जो है वो ये गल्फ ऑफ मन्नार है, मन्नार की खाड़ी है। ये यहाँ पे आंध्र प्रदेश में एक शेषाचलम है, बहुत सी बार आगे भी नाम आएगा, तो शेषाचलम जो है वो आंध्रा में, आंध्र प्रदेश में एक बायोस्फीयर रिजर्व है। उड़ीसा का सिमलीपाल काफी फेमस है, बहुत सारे वहां पे भी <coughs> प्रजातियां मिलती है, तो सिमलीपाल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहें तो ये उड़ीसा का ये एक बायोस्फीयर रिजर्व भी है। वेस्ट बंगाल में सुंदरबन, बंगाल टाइगर के नाम से जो फेमस है, तो बंगाल टाइगर वहाँ पे मिलते हैं सुंदरबन में। और मैंग्रोव वनस्पति में भी हमने सुंदरबन की खूब बात की थी, तो यहाँ पे बहुत बड़ा एरिया मैंग्रोव वनस्पति का है। वेटलैंड जो है बहुत बड़ा वेटलैंड एरिया जो है वो सुंदरबन है। तो ये सुंदरबन अपने आप में एक जो है वो बायोस्फीयर रिजर्व भी है वेस्ट बंगाल का। पंचमढ़ी, मध्य प्रदेश का पंचमढ़ी जो है वो भी एक बायोस्फीयर रिजर्व है और <clears throat> यहाँ पे भी खूब तरह की प्रजातियां मिलती है। और इस पंचमढ़ी से चूंकि हम ये कहते हैं कि हमारा जो ये दो बायोडाइवर्सिटी के hotspot जो मेनली इंडिया में अगर दो बड़ों की बात करें तो सबसे ज़्यादा एरिया तो ये जो यहाँ पे हमने बात की थी कि जो वेस्टर्न घाट वाला एरिया है, पश्चिमी घाट वो, और एक हिमालय वाला, ये इन दो का एरिया हमारे यहाँ पे ज़्यादा है। बाकी इनका सुंडालैंड वाले का थोड़ा सा 1.2 और वो था। तो चूंकि ये दो बड़े हैं, इन दोनों को इस पंचमढ़ी और इनके माध्यम से क्यों ना आपस में जोड़ दिया जाए। तो जोड़ने का प्रोजेक्ट भी एक चल रहा है कि हम इस पंचमढ़ी जो है इसको थोड़ा विस्तार दे के यहाँ ऊपर से जो ये ईस्टर्न हिमालय को और वेस्टर्न घाट जो है इनको क्यों ना आपस में जोड़ा जा सके, दो बायोडाइवर्सिटी के जो hotspot है उनको। तो ये पंचमढ़ी जो है ये मध्य प्रदेश में। इसी प्रकार से ये अचनकमार अमरकंटक, जो अमरकंटक की पहाड़ियां हैं वहां पे अचनकमार जो है वो बायोस्फीयर रिजर्व है जो मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ इन दोनों के बॉर्डर, इन दोनों में फैला हुआ है। तो ये अचनकमार अमरकंटक ये बायोस्फीयर रिजर्व। एक पन्ना है जो इन बायोस्फीयर रिजर्व में सबसे लास्ट में डिक्लेयर हुआ था, इंडियन गवर्नमेंट ने सबसे लास्ट में इसको डिक्लेयर किया था। तो पन्ना जो बायोस्फीयर रिजर्व है वो, और ये सबसे छोटा है। जैसे सबसे बड़े की अगर बात करते हैं तो मन्नार की खाड़ी है, वैसे के वैसे पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व जो है वो स्मॉलेस्ट एरिया वाइज देखें तो सबसे छोटा एरिया जो है वो इस पन्ना का है। उसके अलावा एक रन ऑफ कच्छ, कच्छ के मैदान जहाँ पे जो है <clears throat> एशियाई गधे वो मिलते हैं, तो कच्छ का रण जो है ये भी अपने आप में एक बायोस्फीयर रिजर्व है, गुजरात में फैला हुआ है। तो गुजरात का कच्छ ऑफ रण जो है वो। नंदा देवी नेशनल पार्क बहुत फेमस अपने आप में, तो नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व जहाँ पे फूलों की घाटी भी है, एक अलग नेशनल पार्क, तो नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व उत्तराखंड में, तो ये भी एक बायोस्फीयर रिजर्व है। ऊपर यहाँ पे कोल्ड डेजर्ट जो हिमाचल प्रदेश में है, हिमाचल प्रदेश का ठंडा एरिया है कोल्ड डेजर्ट, और वो भी एक बायोस्फीयर रिजर्व है। तो कोल्ड डेजर्ट हिमाचल प्रदेश और नंदा देवी उत्तराखंड।
कंचनजंगा सिक्किम में है, पता ही है, तो कंचनजंगा सिक्किम का जो है वो भी एक बायोस्फीयर रिजर्व है और यूनेस्को की लिस्ट में सबसे लास्ट 2018 में जो है वो ये कंचनजंगा। मेघालय का नोकरेक जो है वो भी एक बायोस्फीयर रिजर्व है, तो नोकरेक मेघालय ये भी काफी फेमस। असम जो है उसमें मानस नेशनल पार्क कहें तो मानस नेशनल पार्क जो है वो बायोस्फीयर रिजर्व भी है, तो आ, मानस बायोस्फीयर रिजर्व असम। असम का एक और डिब्रू सैखोवा जो ऊपर इधर अरुणाचल प्रदेश की तरफ है, तो डिब्रू सैखोवा जो है वो असम का ये भी एक बायोस्फीयर रिजर्व है। अरुणाचल प्रदेश का दिहांग दिबांग, तो दिहांग दिबांग जो है अरुणाचल प्रदेश का वो भी एक बायोस्फीयर रिजर्व है। तो कुल मिला और एक ग्रेट निकोबार जो उधर सुंडालैंड की हमने बात की थी, तो सुंडालैंड बायोस्फीयर, सुंडालैंड hotspot जो है उसमें जो ग्रेट निकोबार आता है तो वो ग्रेट ग्रेट निकोबार इंडिया का जो है वो एक बायोस्फीयर रिजर्व है। तो इस प्रकार से ये 18 बायोस्फीयर रिजर्व इंडिया के हैं जो भारत सरकार ने इनको बायोस्फीयर रिजर्व डिक्लेयर कर रखा है। अब इनमें से 11 जो यूनेस्को की लिस्ट में है वो ये नाम दे रखे हैं, तो मेन मेन तो सारे हैं ही हैं, अब कुछ कुछ है वो नहीं है। जैसे कोल्ड डेजर्ट जो है वो इसमें नहीं आ रहा है, जैसे कच्छ का मैदान वाला जो है वो इसमें नहीं है, जैसे ये पन्ना जो है ये इसमें नहीं है, <clears throat> जैसे ये शेषाचलम जो है वो इसमें नहीं आ रहा है, मानस जो है वो इसमें नहीं है, दिहांग देबांग और डिब्रू सैखोवा ये कुछ जो है वो नहीं है, क्योंकि 18 में से 11 तो है ही है, तो पीछे सात ही बचे, तो ये वाले सात जो है वो इसमें शामिल नहीं है, बाकी वाले ये 11 तो नीलगिरी, मन्नार की खाड़ी, सुंदरवन, नंदा देवी, नोकरेक, पंचमढ़ी, सिमलीपाल, अचनकमार, ग्रेट निकोबार, अगस्त्यमलाई और कंचनजंगा, ये 11 बायोस्फीयर रिजर्व जो है वो यूनेस्को की लिस्ट में है। तो यूनेस्को समय समय पे जो है इन इनसे संबंधित गाइडलाइन भी जारी करता है, ज़रूरत होने पर फाइनेंशियल सपोर्ट जो है वो भी प्रोवाइड करवाता है। रिसर्च वर्क जो हो रहा है उसको एक देश से दूसरे देश में कम्युनिकेशन करने में भी ये हेल्प जो है वो करता है। तो ये थे आपके बायोस्फीयर रिजर्व। उसके बाद हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं।
National park. National park क्या होते हैं सब? तो ये <clears throat> किसी भी स्टेट गवर्नमेंट जो है, राज्य सरकार जो है, वो किसी भी एरिया को सेंचुरी या नेशनल पार्क डिक्लेयर कर सकती है। तो राज्य सरकार जो है वो सेंचुरी भी डिक्लेयर करती है और नेशनल पार्क भी डिक्लेयर करती है। दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है, उस डिफरेंस को भी हम देख लेंगे। तो नेशनल पार्क जो है, नेशनल पार्क डिक्लेयर करते समय इस बात का ध्यान रखा जाता है कि वहां पूरे इकोसिस्टम को कंजर्व करना है। किसी एरिया में ऐसा लगता है कि वहां पे कुछ प्रजातियां हैं जिनको हमें प्रोटेक्ट करना चाहिए, तो उसके लिए उस पूरे एरिया को, पूरे इकोसिस्टम जो है उस इकोसिस्टम को प्रोटेक्ट करने के लिए नेशनल पार्क डिक्लेयर किए जाते हैं। नेशनल पार्क में ह्यूमन एक्टिविटी जो है वो अलाउ नहीं होती, कुछ मामलों को छोड़ के, जैसे रिसर्च है, एजुकेशन है, टूरिज्म है, इनको छोड़ के बाकी ह्यूमन एक्टिविटी अलाउ नहीं होती। यानी कुल मिला के जो कोर पार्ट और बफर जोन हमने बात की थी उस <coughs> बायोस्फीयर रिजर्व में, तो वैसे वैसे नेशनल पार्क होता है। तो ये नेशनल पार्क की कुछ जो है विशेषताएं हैं। और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट जो है 1972, इसके तहत नेशनल पार्क डिक्लेयर किए जाते हैं। स्टेट गवर्नमेंट जो है वो डिक्लेयर करती है, सेंट्रल गवर्नमेंट को इसकी सूचना जो है वो भेज दी जाती है और वाइल्ड लाइफ बोर्ड जो है उसकी परमिशन जरूरी है। वाइल्ड लाइफ बोर्ड उसके लिए परमिशन देता है तो नेशनल पार्क डिक्लेयर किए जा सकते हैं। भारत का पहला जो है जिम कार्बेट नेशनल पार्क था, जो देश आज़ाद होने से पहले ही 1936 में उत्तराखंड में जो है ये डिक्लेयर किया गया था। आज के दिन बहुत सारे हैं, लगभग 105 जो है वो हैं, और समय समय पे सरकार डिसाइड करती रहती है तो और भी ज़्यादा होते जाते हैं। तो अभी लगभग 105 जो है वो नेशनल पार्क है। अब कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क जो है इनके बारे में यहाँ पे थोड़ा सा मैंने बता रखा है। वैसे हमारे एग्जाम में जो है नेशनल पार्क कौन सा कहाँ पे है, उसकी लोकेशन क्या है, ये थोड़ा सा एग्जाम में पूछा जाता है, तो ये हमें जो है वो पता होना चाहिए। राजस्थान के अंदर केवलादेव, रणथंभौर और मुकुंदा हिल, ये तीन नेशनल पार्क है, ये पता ही है। मरु राष्ट्रीय उद्यान जो है, नेशनल पार्क जो है, उसको डिक्लेयर किया हुआ है, लेकिन चूंकि इसमें से एनएच निकलता है, नेशनल हाईवे निकलता है, तो इस वजह से वो आ, नाम तो उसका नेशनल पार्क ही है, बट पूरी तरह से उन कंडीशन को पूरा नहीं करता है। मैंने यहाँ पे स्टेट वाइज दे रखे हैं कि कुछ किस स्टेट में कौन सा नेशनल पार्क है, सारे 105 हो नहीं सकते, जो महत्वपूर्ण है, जो एग्जामों में पूछे जाते हैं उनका यहाँ पे थोड़ा सा ये लिस्ट और ये दे रखा है। <laughs> हेमिस आई जो है ये भारत का सबसे बड़ा एरिया वाइज अगर देखें तो नेशनल पार्क है जम्मू एंड कश्मीर में, तो ये हेमस आई, किश्तवाड़, दच्चीग्राम और सलीम अली, ये तीन और कुल मिला के चार ये नेशनल पार्क जो है वो जे एंड के जम्मू एंड कश्मीर में है। इसमें से ये दच्चीग्राम जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कश्मीरी स्टैग के लिए। कश्मीरी हिरण जो है वो दच्चीग्राम नेशनल पार्क में मिलते हैं। और सलीम अली के नाम पे बहुत सारी जगह जगह पे कहीं वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कहीं कुछ है, तो सलीम अली नेशनल पार्क जो है वो जम्मू एंड कश्मीर। उत्तराखंड में बहुत सारे हैं, जैसे जिम कार्बेट जो भारत का सबसे पहला है, जिसका पहले जिम कार्बेट से जो हेली नेशनल पार्क के नाम से ये डिक्लेयर हुआ था और बाद में अब इसको जिम कार्बेट के नाम से जाना जाता है, तो Jim Corbett national park. Nanda Devi बिल्कुल हमने पहले ही बात की थी, तो नंदा देवी नेशनल पार्क जो है वो बायोस्फीयर रिजर्व भी है, तो वो नंदा देवी नेशनल पार्क उत्तराखंड में। गंगोत्री, गंगा नदी जहाँ से निकलती है, गंगोत्री नाम से ही पता चल रहा है वो उत्तराखंड में है, तो ये है। फूलों की घाटी, ये भी कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, फूलों की घाटी कौन से स्टेट में है, तो फूलों की घाटी नेशनल पार्क है। तो ये <clears throat> सी राजगोपालाचार्य के नाम पे राजाजी नेशनल पार्क, और ये भी उत्तराखंड में। और गोविंद पशु विहार, गोविंद वल्लभ पंत जो थे, जो आ, इंडिया के होम मिनिस्टर रहे हुए थे और भारत में हिंदी को लागू करने से संबंधित जो पार्लियामेंट्री कमेटी बनी थी, फर्स्ट लिंग्विस्टिक कमीशन की रिकमेंडेशन जो आई थी उस पर, तो वो गोविंद वल्लभ पंत जो उनके नाम पे गोविंद पशु विहार। तो जिम कार्बेट नाम कई बार सुनते हैं तो पता ही है कि उत्तराखंड में नंदा देवी, पता ही है उत्तराखंड में गंगोत्री, फूलों की घाटी, राजा जी और गोविंद पशु विहार। <clears throat> यूपी का एक दूधवा नेशनल पार्क जो है वो काफ़ी फेमस है टाइगर रिजर्व वगैरह सबके लिए। बिहार में एक वाल्मीकि नेशनल पार्क है, तो बिहार का और यूपी। उसके बाद में असम की अगर बात करें तो काजीरंगा और मानस दो महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट और भी है, लेकिन ये दो महत्वपूर्ण, एक काजीरंगा जो एक सींग वाले गेंडे के लिए और जंगली भैंसा के लिए मानस नेशनल पार्क, ये असम के। <clears throat> ये विश्व का एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क जो है केबुल लामजाओ, पहले भी जिसकी बात हुई है, मणिपुर में है, तो मणिपुर का ये एक national park Keibul Lamjao national park. यहाँ पे गिर जो एशियाटिक लाइन लॉयन के लिए फेमस है गुजरात के अंदर, तो गुजरात का गिर नेशनल पार्क जो है वो है। <clears throat> अन्नामुड्डी <clears throat> शोला नेशनल पार्क केरला के अंदर, पेरियार काफी हाथी के लिए फेमस है जो पेरियार नेशनल पार्क, और साइलेंट वैली, ये भी कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि साइलेंट वैली नेशनल पार्क जो है वो कहाँ पे है, तो साइलेंट वैली नेशनल पार्क यहाँ केरला में। उसके अलावा कुछ और नेशनल पार्क जिसमें महाराष्ट्र की बात करें तो एक संजय गांधी के नाम पे और एक पेंच, संजय गांधी के नाम पे और पेंच, ये दो नेशनल पार्क जो है वो महाराष्ट्र में। गोवा में एक मात्र महावीर नेशनल पार्क है जो गोवा में। ओके। <clears throat> <coughs> कर्नाटका में Bandipur national park tiger reserve भी है और बहुत फेमस है। बांदीपुर नेशनल पार्क कई बार एग्जाम में पूछा है, बांदीपुर नेशनल पार्क कहाँ पे है, तो कर्नाटका का बांदीपुर। नागरहोल जिसे राजीव गांधी नेशनल पार्क के नाम से भी जाना जाता है और जो भी टाइगर रिजर्व भी है वो ये भी दोनों जो है वो कर्नाटका में, कर्नाटका का। ये मन्नार की खाड़ी वाला जो एरिया है वो जो कि मन्नार की खाड़ी तमिलनाडु के यहाँ पे लगती है, तो इसको हम तमिलनाडु में कंसिडर करते हैं। तो मन्नार की खाड़ी नेशनल पार्क और <coughs> मुदुमलाई नेशनल पार्क ये दोनों तमिलनाडु के कुछ फेमस। आंध्र प्रदेश का <coughs> पानीकोंडा, तो पानीकोंडा नेशनल पार्क जो है वो आंध्र प्रदेश का अच्छा खासा फेमस। सिमलीपाल उड़ीसा में जो बायोस्फीयर रिजर्व भी है, पहले भी बात कही थी, तो सिमलीपाल नेशनल पार्क उड़ीसा। इंद्रावती छत्तीसगढ़ की नदी के नाम के हिसाब से, तो छत्तीसगढ़ का <coughs> इंद्रावती नेशनल पार्क के बारे में भी एग्जाम में कई बार पूछा हुआ है। बेतला नेशनल पार्क झारखंड का, ये भी काफी फेमस है, तो झारखंड में बेतला। कंचनजंगा की बात पहले ही कर दी थी। नामदफा अरुणाचल का काफी फेमस, और मध्य प्रदेश के ये नौ, तो सबसे ज्यादा नेशनल पार्क जो है वो मध्य प्रदेश में है और अंडमान निकोबार में है। तो राज्यों में देखें तो मध्य प्रदेश में और अंडमान निकोबार में भी नौ नेशनल पार्क है, तो इस वजह से सबसे ज्यादा जो हम कहें तो मध्य प्रदेश और अंडमान निकोबार। तो राज्यों में देखें तो मध्य प्रदेश, यहाँ पे कान्हा नेशनल पार्क है, माधव है, बांधवगढ़ है, पन्ना है, सतपुड़ा नेशनल पार्क है, वन विहार है, इंदिरा प्रियदर्शनी पेंच है, संजय नेशनल पार्क है और Mandla plant fossil national park. तो कुल मिला के इस प्रकार हम देखें तो ये भारत के कुछ महत्वपूर्ण नेशनल पार्क जिनका लोकेशन थोड़ा सा ध्यान में रहे और जगह जगह पे इनका कहीं ना कहीं जिक्र आता रहता है, तो जहाँ पे भी आता है तो उस हिसाब से ये। तो thank you, आज की क्लास में इतना ही, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं।